और रियासी डिस्ट्रिप के अंदर खासकार यो युवाउं के मुद्दे हैं उन मुद्दों पर आपनी लड़ाई कैसे लड़ेगा जहां तक हम देखते हैं कि यहां के युवाउं को रियासी के युवाउं को जो है वो उस तरीके से रोजगार नहीं दिया जा रहा जिस तर जम्मु कश्मीर अपनी पार्टी यूथ विंग शदीद इलफाज में मजब्बत करती है और उन कंपनी के जो अनर्ज है उन कंपनी के जो यहाँ पे हैड से और साथ साथ जो रेलवे के जो नार्थ के हैड में उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप इस मामले को संगीन में ले नहीं तो जम्मु कश्मीर अपनी पार्टी का यूथ विंग आपको गेरने का काम करेगा और जम्मु कश्मीर अपनी पार्टी का यूथ विंग जम्मु कश्मीर के अंदर उस ताकत के साथ काम करेगा इसमें जो छातर परेशान हाल है आज छातरों के साथ यहां पे सोटेली मा का सुरूप किया जा रहा है जहां तक अगर हम गुवर्मेंट डिगरी कालेज भी बात करें वहाँ स्टाफ की कमी है और बहुत सारे सब्जेक्स का यहां पे स्टाफ नहीं है हम सरकार से कहते हैं के 15 दिन के अंदर अंदर इस स्टाफ को पूरा करने का काम किया जाए नहीं तो जमो कश्पीर अपनी पार्टी का यूथ विंग इन तमाम मुद्दूं को लेकर सड़कूं पे आएगा और रियासी के नोजवानूं के हक और हकूप की लड़ाई जो है वो लेकर!